नमस्ते, मैं मंजू कुमारी आज आप लोगों को वसंत भाग थ्री Class 8 का पाठ मैं टोपी का प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूँ। यह एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इससे पहले मैं इसका फुल Explanation भी की हूँ, उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आ, और अभी मैं आप लोगों को topi kahani का मैं प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूँ। तो इसमें पहला प्रश्न है, गौरैया और गबरा के बीच की बात पर बहस हुई और गौरैया को अपनी इच्छा पूरी करने का अवसर कैसे मिला। मतलब यहाँ पर जो है लेखक यह कहना चाह रहे हैं कि गौरैया और गबरा के बीच की बात पर बहस हुई और गौरैया को अपनी इच्छा पूरी, पूरी करने का अवसर कैसे मिला। तो इसका आंसर है, गौरैया और गबरा के बीच आदमियों के द्वारा रंग बिरंगे और सुंदर कपड़े पहनने से आदमी की खूबसूरती बढ़ जाती है तथा सर्दी गर्मी एवं वर्षा की मार से लोग बचने के लिए कपड़े पहनते हैं। ये इन सब बातों के बारे में जानकारी हुई, बातचीत हुई। इसके विपरीत गब-, गबरा का कहना था कि आदमी कपड़े पहनने से बदसूरत लगने लगता है। मतलब गौर-, गौरैया बोल रही थी, फीमेल गौरैया जो थी वह बोल रही थी कि कपड़े पहनने के बाद लोग कितने सुंदर लगते हैं, लेकिन गबरा बोल रहा था कि नहीं, अ, कपड़े पहनने के बाद आदमी बदसूरत लगने लगता है, उसकी शारीरिक क्षमता प्रभावित होती है। मतलब जो जाड़ा गर्मी बरसात को सहन करने की जो शक्ति होती है वह मनुष्य के अंदर से समाप्त हो जाती है, उसे इसलिए उसे कपड़ा नहीं पहनना चाहिए। इसके अलावा कपड़ों से आदमी की हैसियत का पता चलता है। मतलब जब कोई कपड़ा पहनता है तो पता चलता है कि वह कितने गरीब हैं या सिम-, साधारण आदमी है या धनी आदमी है। इन सब बातों का हैसियत का पता चलता है। गौरैया को अपनी इच्छा पूरी करने का अवसर तब मिला जब वे दोनों घूरे पर दाना चुगने गए थे, जहां उन्हें रुई का फाहा मिलता है। उसने सूत कतवाया, कपड़े बनवाए तथा टोपी सिलाकर यह सब इच्छा पूरी की। दूसरा प्रश्न है, गौरैये और गबरे की बहस के तर्कों को एकत्र करें और उन्हें संवाद के रूप में लिखें। तो इसका आंसर है, गब-, गबरै-, गौरैया और गबरे की बहस निम्नलिखित चार तर्कों पर बहस हुई है। पहला क्या है, आदमियों द्वारा कपड़े पहनने पर, कि यहाँ पर गौरैया कह रही है कि आदमी किस तरह से कपड़े पहनते हैं तो अच्छे लगते हैं। दूसरा, गौरैया ने टोपी की इच्छा व्यक्त की।
और गौरैया जो है टोपी पहनने की इच्छा व्यक्त करती है। तीसरा क्या होता है, रुई का फाहा लाती है वह। चौथा क्या होता है, गौरैया द्वारा टोपी पहनकर सुंदर दिखने लगती है। और इसके बीच हुई बहस को संवाद के रूप में इस प्रकार लिखा जा सकता है। पहला देंगे गौरैया, फिर डैश देंगे, देखते हो आदमी रंग बिरंगे कपड़े पहनकर कितना सुंदर दिखाई देता है। तो गबरा क्या बोलता है, पागल हो रही हो क्या, आदमी कपड़े पहनकर बदसूरत दिखता है। तो इस पर गबरैया बोलती है, लगता है आज लटजीरा चुगाए हो क्या, आदमी पर कपड़ा कितना फबता है। तो गबरा बोलता है, खाक फबता है, कपड़े की मनुष्य की खूबसूरती, कपड़े से मनुष्य की खूबसूरती ढक जाती है। अब तुम्हारे शरीर का एक एक कटाव जो मैं देख रहा हूँ, कपड़े पहनने पर कैसे देख पाता। तो इस पर गबरैया बोलती है, पर आदमी मौसम की मार से बचने के लिए कपड़ा पहनता है। तो इस पर गबरा बोलता है, कपड़े पहनने से आदमी की सहन शक्ति तो प्रभावित होती है, कपड़े पहनने से आदमी की हैसियत में भी तो फर्क दिखने लगता है, इसके अलावा उसकी हैसियत का भी पता चलता है। तो इस पर गौरैया बोल बोलती है, आदमी की टोपी तो सबसे अच्छी होती है, मेरा भी मन टोपी पहनने को करता है। फिर गबरा बोलता है, तू टोपी की बात कर रही है, टोपी की तो बहुत मुसीबतें हैं, कितने राजपाट बदल जाते हैं, लोग अपनी टोपी बचाने के लिए कितनों को टोपी पहनाते हैं, जरा सी चूक हुई और टोपी उछलते देर नहीं लगती है। मेरी मान, तू इस चक्कर में पड़ ही मत। रुई की फाहा मिलने पर। तो गोरैया बोलती है, मिल गया मिल गया, मुझे रुई का फाहा मिल गया। फिर गबरा बोलता है, लगता है तू पागल हो गई है, रुई से टोपी बनवाने का सफ़र कितना कठिन है। तो इस पर गौरैया बोलती है, टोपी तो बनवानी है, चाहे जैसे भी बने। फिर गौरैया क्या करती है, गबरे को कहती है, देख मेरी टोपी सबसे निराला पांच फूदने वाली। इस पर गबरा बोलता है, वाकई तू रानी लग रही है। गबरैया बोलता है, रानी नहीं राजा कहो, मेरे राजा, अब कौन राजा मेरा मुकाबला करेगा। तो यह सब बातचीत दोनों के बीच होती है। तीसरा प्रश्न है, टोपी बनवाने के लिए गौरैया किस किस के पास गई, टोपी बनने तक के एक एक कार्य को लिखें। तो उसका आंसर है, टोपी बनवाने के लिए गौरैया निम्नलिखित चार लोगों के पास जाती है। पहला, सबसे पहले धुनिया के पास जाती है। तो घूरे पर मिला रुई का फाहा लेकर गौरैया सबसे पहले धुनिया के पास गई। वह पहले तो गौरैया का काम करने को तैयार नहीं था, पर जब गौरैया कहती है कि इसमें से मैं तुम तुम्हारा तुमसे जो काम करवाऊंगी वह मुफ्त में मैं काम नहीं करवाऊंगी, मैं जब काम करवाऊंगी तो तुम्हें इसमें से आधा मेहताना मेहनताना मैं तुम्हें दूंगी। तो जो है धुनिया तैयार हो जाता है। फिर वह कोरी के पास जाती है, दूसरा नंबर। तो धुनिया से रुई लेकर जब वह कोरी के पास जाती है तो कोरी सूत काटने के लिए तैयार नहीं होता है, लेकिन गोरैया फिर बोलती है कि मैं मुफ्त में तुमसे काम नहीं करवाऊंगी, आधा मेहताना मेहनताना तुमको मैं दे दूंगी। तो वह सूत काटने के लिए तैयार हो जाता है। फिर वह कहाँ जाती है? बुनकर के पास जाती है, तीसरा नंबर। तो कोरी द्वारा काटा हुआ महीन सूत लेकर वह बुनकर के पास जाती है। तो बुनकर ने आधा कपड़ा, जब वह बताती है कि मैं मुफ्त में तुमसे काम नहीं करवाऊंगी, तो आधा बुनकर को दे देती है, बोलती है कि मैं तुमको इसमें से आधा दे दूंगी। तो बुनकर तैयार हो जाता है और सुंदर सा महीन कपड़ा बुन देता है। फिर वह दर्जी के पास जाती है। तो पहले तो दर्जी गोरैया का काम करने को तैयार नहीं होता है, परंतु जब गोरैया उससे कहती है कि दो टोपियां सिलकर उसे दे दो, एक तुम ले लो एक मैं ले लूँगी, तो इसके लिए क्या होता है, दर्जी तैयार हो जाता है। दर्जी खुशी होकर गोरैया का टोपी बना देता है और उसमें पांच ऊन के फुदने लगा देते हैं और गोरैया यह टोपी पाकर काफ़ी खुश हो जाती है, और क्योंकि वह काफ़ी खूबसूरत सूरत ढंग से उस टोपी को दर्जी तैयार करता है, वह पहनकर नाचने लगती है। अब चौथा नंबर का प्रश्न है, गोरैया की टोपी पर दर्जी ने पांच फुदने क्यों जड़ दिए? इसका आंसर है, गोरैया जब बुनकर द्वारा बुना महीन कपड़ा लेकर दर्जी के पास गई तो उसने दर्जी से कहा कि इस कपड़े के दो टोपियां सिल दो। उसने उसमें से एक को अपने पास तुम रख लो, क्योंकि तुम मेहनत से इस काम को करोगे, इतनी अच्छी मजदूरी मिलने की बात, तो उसमें से एक को अपने पारिश्रमिक के रूप में रख लो। इतनी अच्छी मजदूरी मिलने के बाद दर्जी सोच भी नहीं सकता था। वह बहुत खुश हुआ। उसने अपनी खुशी से गोरैया की टोपी में पांच फुदने लगा दिए। अब शॉर्ट प्रश्न भी है, लेखक ने परम संगी किसे कहा है, वे किस प्रकार पर, परम संगी थे? तो आंसर है, लेखक ने गौरैया और को परम संगी कहा है। वे दोनों अपनी रोजमर्रा की जिंदगी साथ साथ जीते थे, साथ साथ रहते थे और कहीं भी जाते थे साथ ही जाते थे, साथ ही हंसते थे और दुख सुख की बातें साथ में एक दूसरे को शेयर करते थे, साथ एक साथ खाते पीते और सारे काम एक साथ करते थे। दूसरा प्रश्न है, गौरैया और गबरे की दिनचर्या क्या थी? तो इसका आंसर है, गौरैया और गबरा प्रातः होते ही अपने घोंसले से निकलकर दाना चुगने के, के लिए जाते थे और शाम होने पर घोंसले में चले आते थे। वे दिन भर की थकान एक साथ उतारते थे तथा दिन भर की बातें एक दूसरे के साथ बताते रहते थे। तीसरा प्रश्न है, कपड़े पहनने के पक्ष में गौरैया ने क्या तर्क दिए? तो इसका आंसर है, कपड़े पहनने के बारे में गौरैया ने कहा कि इससे आदमी की खूबसूरती बढ़ती है तथा आदमी मौसम की मार से भी बचता है। इस प्रकार कपड़े पहनने से दोहरा लाभ होता है। नंबर चार, आदमी के कपड़े पहनने के विपक्ष में गबरा क्या तर्क दे रहा था? तो इसका आंसर है, गबरे ने कहा कि कपड़ा पहनने से आदमी की खूबसूरती ढक जाती है, उसकी सर्दी गर्मी बरसात सहने की जो शक्ति होती है वह भी घट जाती है। इसके अलावा कपड़ों से आदमी आदमी की के बीच की हैसियत का भी पता चलता है। और नंबर पाँच है, गौरैया और गबरा एक दूसरे के परम संगी थे, पर उसके स्वभाव किस तरह से भिन्न थे? तो इसका आंसर है, गौरैया और गबरा एक दूसरे के परम संगी थे, परंतु उनके स्वभाव एक दूसरे के समान नहीं थे। गौरैया जिद्दी और धुन की पक्की थी, वह जो ठान लेती थी उसे करके ही छोड़ती थी, अपने सोचे काम को जीवन का लक्ष्य मान लेती थी, जबकि गबरा समझदार और शक्की भी था। नंबर सिक्स है, गौरैया ने धुनिये को काम करने के लिए किस तरह राजी किया? तो इसका आंसर है, धुनिया समझता था कि गौरैया भी मुफ्त में काम कराना चाहती है, पर जब गौरैया ने उससे कहा कि मैं तुम्हें पूरी उजरत दूंगी, मतलब मेहनत ताना दूंगी, इसे धुन दो भैया, आधा तू ले ले और आधा मैं ले लूँगी, इसी मजूरी पाकर धुनिया तुरंत काम करने को तैयार हो जाता है। नंबर सात है, कोरी राजा के काम में लीन था, उस राज्य में लघुओं भगुओं का काम कैसे होता था? तो आंसर है, जब गौरैया धुनी रुई लेकर कोरी के पास गई तो कोरी के काम करने, कोरी क्या किया, काम करने से मना कर देता है। वह मुफ्त में राजा का काम कर रहा था। उसने बताया कि यहाँ सब काम राजा के नाम पर और राजा के लिए होता है। राजा के लघुओं भगुओं का काम भी इसी तरह फोकट में होता है, मतलब राजा के साथ जो भी काम करते हैं उसका भी काम मुफ्त में भी यही वे लोग करते थे। नंबर आठ है, टोपी पहनकर गौरैया ने अपनी खुशी किस तरह से व्यक्त की? तो इसका आंसर है, टोपी पहनकर गौरैया बहुत ही खुश हुई। वह डेढ़ टांगों पर नाचने लगी और खुशी से फुदक फुदक कर गबरा को दिखाने लगी। वह गबरा से कहने लगी, देख मेरी टोपी सबसे निराली, पांच फुदने वाली। नंबर नाइन है, गौरैया की टोपी देखकर राजा ने कैसा महसूस किया, उसने अपने सिपाहियों को क्या आदेश दिया? तो इसका आंसर है, गौरैया की टोपी देखकर राजा आश्चर्य में पड़ गया। उसकी टोपी बहुत ही सुंदर थी जिस पर पांच फुदने जड़े थे। राजा को अपनी टोपी उससे जो है बदसूरत लग रही थी, उसे उसे हेठी महसूस हुई। उसने सिपाहियों से गौरैया की टोपी छीनने का आदेश दिया। नंबर टेन है, राजा के सिपाहियों ने गौरैया की टोपी किस तरह छीन ली? तो इसका आंसर है, राजा के सिपाहियों ने गौरैया की टोपी पाने के लिए गुलेल मारकर उसकी टोपी गिरा दी। दूसरे सिपाहियों ने वह टोपी उठाकर राजा के सामने प्रस्तुत कर दी। इस तरह उन्होंने टोपी छीन ली। नंबर ग्यारह है, टोपी कहानी से तुम्हें क्या शिक्षा मिलती है? तो इसका आंसर है, टोपी कहानी से कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि समाज का निचला वर्ग, जो कमज़ोर वर्ग, मेहनत मजदूर करने वाले किसान, कारीगर आदि होते हैं, उनकी भी अपनी आवश्यकताएं होती है। हमें उनसे मुफ्त में काम नहीं करवाना चाहिए, उन्हें काम करने के बदले पूरा पारिश्रमिक देना चाहिए। नंबर बारह है, गौरैया के चरित्र से तुम्हें क्या शिक्षा मिलती है? तो इसका आंसर है, गौरैया के चरित्र से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हम जो भी काम सोचे उस, उसे उत्साहपूर्वक करें, उसे पूरी निष्ठा तथा परिश्रम से करें। इससे काम में सफलता निश्चित रूप से मिलती है। काम के पूरा होने में जो बाधाएं हमारे सामने आती है उनसे घबराना नहीं चाहिए। आगे प्रश्न है, गबरे ने मनुष्य की खूबसूरती और गौरैये के सौंदर्य को जोड़ते हुए कपड़े पहनने का किस तरह विरोध किया? तो इसका आंसर है, गबरे में गौरैया को बताया कि कपड़े पहनने से मनुष्य बदसूरत हो जाता है, उसकी खूबसूरती ढक जाती है। मनुष्य लिबास से केवल लाज ही नहीं ढकता, बल्कि चलने फिरने काम करने वाले अंगों को भी ढक लेता है, जिससे उसकी सुंदरता छिप जाती है। इसके अलावा गौरैया के कपड़े पहन लेने के एक एक अंग कटाव तथा रोए रोए की रंगत भी कपड़ों में छिपकर रह जाएगी। आगे प्रश्न है, गौरैया को फाहा मिला, उसने टोपी बनवाकर अपनी इच्छा पूरी की, परंतु जिस व्यक्ति को चाबुक मिला था क्या वह अपनी इच्छा पूरी कर पाया? तो इसका आंसर है, गौरैया को रुई का फाहा मिला जिससे उसने टोपी बनवाकर पहनकर अपनी इच्छा पूरी कर ली। इसी प्रकार रास्ते चलते एक व्यक्ति को बड़ा उम्दा तथा लचकदार चाबुक मिला। वह सोचने लगा, चाबुक तो मिल गया, बाकी बचा तीन घोड़ा लगाम जीन। वह अपना काम धंधा छोड़कर पूरी उम्र यही रटते रह गया, पर बाकी को पाने के लिए परिश्रम नहीं किया। उससे उसकी लगाम घोड़ा लगाम जीन वाली इच्छा पूरी भी नहीं हो सकी। आगे प्रश्न है, टोपी को पैरों तले मसलने जा रहा राजा अचानक क्यों रुक गया? तो इसका आंसर है, गौरैया की टोपी बहुत ही सुंदर थी, उस पर पांच फुदने जड़े थे। राजा राजा की अपनी टोपी इतनी सुंदर नहीं थी। राजा की टोपी के लिए गौरैया व्यंग्यपूर्ण बातें किए जा रही थी। इससे राजा ने उसकी टोपी पैरों तले मसलना चाहा, पर राजा गौरैया की टोपी की खूबसूरती देखकर दंग रह गया। उसने कारीगरी का ऐसा बेजोड़ नमूना नहीं देखा था। इतनी सुंदर टोपी को वह बार बार उलट पुलट कर देखने लगा और पैरों तले मसल न सका। आगे प्रश्न है, राजा की परेशानी का क्या क्या कारण था? क्या उसके प्रयासों से उसकी परेशानियां कम हो रही थी? तो इसका आंसर है, राजा की परेशानी के अनेक कारण थे। जैसे उस उसी के राज्य के कारीगरों ने उसके कार्य को न करके गवरैया का काम पहले किया। इसके अलावा <clears throat> गवरैया की टोपी राजा की टोपी से अधिक खूबसूरत थी, इससे राजा की हेठी हो रही थी, मतलब उसका अपमान हो रहा था। और उसकी परेशानी का तीसरा एवं प्रमुख कारण था खजाने का घटता धन। राजा ऐशो आराम, सेना और यात्रा में खर्च को खजाना सह नहीं पा रहा था, मतलब वह चारों तरफ जो है घूम रहा था, यात्रा कर रहा था, जिससे उसका खजाना घट रहा था। खजाने को पूरा करने के लिए उसने बेगार करवाना शुरू कर दिया, मतलब मुफ्त में उससे काम करवाने लगा और सख्ती से लगान वसूलना शुरू किया। पर यह सब ना नाकाफ़ी था, मतलब यह गलत व्यवहार था उसका। और नंबर आगे पाँच है, गबरे का कहना था कि अपनी टोपी सलामत रखने के लिए कितनों की टोपी पहनानी पड़ती है। उसका यह कथन आज के परिप्रेक्ष्य में कितना प्रासंगिक है? तो इसका आंसर है, गबरा ने गवरैये को राय दिया कि तू टोपी पहनने की बात भूल जा और इस टोपी के चक्कर में न पड़े, क्योंकि अपनी टोपी बचाए रखने के लिए बहुतों की टोपी पहनानी पड़ती है। गबरे का यह कथन आज के परिप्रेक्ष्य में पूरी तरह प्रासंगिक है। आज शासन पर या कुर्सी पर अपनी पकड़ बनाए रखने के लिए लोगों को अपने तथा परायों सभी की चापलूसी करनी पड़ती है, उनकी बातें माननी पड़ती है तथा उनके आगे पीछे घूमना फिरना पड़ता है। चुनाव के दिनों में तथा चुनाव के तत्काल बाद अल्पमत की सरकार बनाते समय इसे स्पष्ट देखा जा सकता है। आगे प्रश्न है, इस कहानी में राज्य की जो व्यवस्था दिखाई गई है वह आज की प्रणाली से किस तरह भिन्न है तथा वर्तमान में यह कितनी उपयुक्त अनुपयुक्त है? तो इसका आंसर है, इस कहानी में राजतंत्र का वर्णन है, जिसमें राजा राज्य के कारीगरों से बेगार में काम करवाता है, मुफ्त में काम करवाता है, वह उन्हें कुछ देता भी नहीं है। यह शासन प्रणाली आज की लोकतंत्र से बिल्कुल अलग है। आज हर व्यक्ति को उसके परिश्रम का उचित मूल्य दिया जाता है। बेगार की प्रथा समाप्त हो चुकी है। राजा की मनमर्जी जैसी कोई बात नहीं है। सरकार का चयन सीधे जनता द्वारा किया जाता है। वर्तमान में राजतंत्र बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है। आज तो प्रजातंत्र ही सर्वोत्तम है। तो इसी के साथ पाठ समाप्त होता है। आशा है आप लोगों को पाठ समझ में आ गया होगा। एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा और अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। आगे नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी।